असलाम अलेकुम नमस्ते सास्रेकाल विलकुम बैप लिएन यूटिप चैनल दिस इस में साइमा पीर्जादा एंड यूर वाचिंग साइमा पीर्जादा लेक्षिन चैनल कैसे हैं आप लोग तो दोस्तो आज का वीडियो हम देखने वाले हैं बैसिकली नागपूर में जो है नहीं मेट्रो आ रही है और बैसिकली यहां पर एक डबल डेकर के नाम से मतलब के फ्लाय ओवर बनाया जा रहा है विच इस अमेजिंग एक्ट फ्रम जो नेतिन गत्करी जी हैं उनकी तरफ से I think कि onya में इतनी ज्यादा डिवेलफमेंट होना एक बहुत ही जबरदस्त कामियाभी की तरफ जा रहा है मतलं कि यह बताता है कि वो इंडिया किती तेजी से कामियाभी की तरफ चल रहा है सो चलते हैं देखते हैं इस वीडियो को औरिशनल वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा सो आप महां से देख सकेंगे और अगर मेरे चैनल पर न्यूँ हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत बुलिएगा and bell icon को all notification पर प्रेस कर लें ताकि सारी वीडियोस आपको मिलती रहें So yes, let's start Hello दोस्तों क्या आपको पता है कि नागपूर Metro 65% solar power का यूज़ करके अपने Metro को संचालित करेगा और साथ ही क्या आपको पता है कि नागपूर Metro में 4th layer transportation system बनेगा जिसमें Indian Railway का track भी रहेगा और साथ ही रोड भी रहेगा और साथ ही नागपूर Metro भी रहेगा तो चलिए हम देखते हैं किस तरीके से रहेगा और कैसा रहेगा आज के इस वीडियो पर तो चलिए सुरू करते हैं नमस्कार दोस्तों मेरे इस चैनल में आप सबका स्वागत है नागपूर Metro समय समय पर क्रितिमान हासिल करता रहता है उसमें से एक है 4th layer transportation system ये क्या है और कहा बन रहा है चलिए इस वीडियो पर देखते हैं कामठे इलाका जो की काफी रजभरा इलाका होता है वहाँ पर आपका गड़ी गोडाम के पास बन रहा है आपका 4th layer transportation system इस पर 60% काम अभी फिलाल complete हो गया है तो चलिए चर्चा करते हैं ये एक ऐसा 4th layer transportation system है जिसमें सबसे उपर की जो layer है उसमें नागपूर Metro चलेगी जिसकी जो height रहेगी वो 24 meter रहेगी ground से उसी तरीके से जो second number के layer है उसमें flyover है जिसकी जो height रहेगी वो 14 meter रहेगी और आप देख पा रहे हैं कि नीचे से एक railway track cross हो रहा है जो की है नागपूर भोपाल rail route जो की नागपूर भोपाल होता हुआ ने जेली कर चाता है और सबसे नीचे आप देख पा रहे हैं कि एक अंडरदीच है कहने का मतलब यह है कि यह जो सारे जो आपके transportation है वो एक ही pillar पर टिके हुए है हाला कि जो railway track है वो ground पे move हो रहा है लेकिन आपका flyover हो गया और साथ ही उपर का जो metro चल रही है वो एक ही pillar पर है साथ ही एक और बात में बताना चाहता हूँ कि यह अपने आप में इंडिया का पहला ऐसा portfolio transportation system है चलिए कुछ और बातों के बारे में हम discuss करेंगे सबसे पहले यह जो project है इसकी जो cost है approximately वो पास्टों 83 करोर रुपए है जो की NHI के स्मयोग से बन दा है तो इस तरीके से यह बनने के बाद उस इलाकों में जो traffic congestion होता है वो काफी कम हो जाएगा अलाकि आप वीडियो पर देख पा रहे होंगे यह वर्धा इलाके का double layer transportation system में जिसमें सबसे उपर आपका metro चलती है और बीच वाली layer पे आपका normal traffic चलेगा बनने के पाद यह भी एक ही pillar पर टिका हुआ है तो इस तरीके से यह एक बहुत अच्छा idea है कि कम area में आप दो transportation system को आप execute करा सकते हैं तो आइटिंक दोस्तों मुझे लगा यह जानकारी आप लोगों के साथ सेर की जानी चाहिए चैनल पे नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करते हैं वीडियो अगर पसंद आदे वीडियो को लाइक और सेर दोनों करते हैं तो ठीक है दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में थैंक यू वेज़ बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए double-decker से जी होगा के आपके जो मतलब के नीचे रोड है जिस पे आप गाडियां चल रही हैं आपकी मतलब की आपको कोई दिकत नहीं होगी और नीचे ट्रैफिक चलेगी जो रोड पे नॉर्मल ट्रैफिक चलती है इससे डाइवर्ट हो रहे हैं मतलब कम चगह में इतनी सारी चीजें जो हैं वो आपको देखने को मिलेगी आइटिंग के ट्रैफिक की वज़े से ना यह सबसे बड़ आपके रोड रहते हैं क्योंके शार्जा में रहते हैं सारे काम लोग रहते हैं शार्जा में बहुत सस्ता पढ़ता है रेंट के लिहाद से लेकिन अगर हम जॉब्स लेकिन लोग दुबई में करते हैं मोस्प्री तो वह लोग करते हैं दुबई से जब शाम में ऑफिस से तो जो चार्जर से कनेक्ट होता है दुबई का रोड वहाँ इतना क्राउड होता है कि आप यह कह सकते हो कि लाइन लगी होती है गाड़ियों की और आपको मुका नहीं मिलता कि आप में किस तरह हां से निकलना है तो एक दो घंटे भी तीन घंटे भी लग जाते हैं आपको ट्राफिक में फसे हुए तो यह हम इस तरह का प्रॉब्लम रहता है तो अगर इस तरह से रोड बना दिये जाए तो मुझे लगते है कि बहुत ही बेस्ट आइडिया है मतलब रोड मीचे रोड की कनेक्टिविटी अरुर्ट की के देखाना रहता है तो यह को बना डिया फिर उसके ऊपर अपने अपने मैट्रों की सिस्टम बना दिया आइडिया और शायद मैंने से पहले कभी नहीं देखा हो सकता है दुनिया में कई ना कई तो होगा लगान मैने नहीं देख़ आच तक लाइव में इस आप स्मूद्री ट्राफिक कर सकोगे अपना काम कर सकते हो फिर आपको इतना ज़ादा दिकत का सामना भी नहीं होगा तो अमेजिंग आइडिया और काफी अच्छा रोड के उपर जिससे वो कॉंस्ट्रक्शन्स कर रहे हैं रोड बनाए जा रहे हैं और इंटर सिटी में उन्हों ने टनल बना कर काफी खुबसूरत तरीके से बढ़ाया साथ में जो है वो रोड की जो ट्राफिक को भी कंट्रोल कर रहे हैं और यही शहाद रीजन है कि पांट साल मजीद उनको दे दिये गए हैं कि आप और मजीद इन्वेशन करें मजीद आप डिवेल्मेंट करें इससे जो है जब रोड के इच्छे खुबसूरत होंगे तो जार सी बाते लोगों अट्रेक्शन बढ़ेगी कनेक्टिविटी होगी और ट्राफिक बहुत कंट्रोल होगी और फिर टूरिस्ट पी जो है वो इसली नहां पर ट्रावल करना पसंद करेंगे तो खैर इंडिया म और आगे बढ़ें और बाकी है कि मेरे चैनल पर नहीं होएं तो सब्सक्राब करना माद बुलिएगा और अगर आपकी पस कोई सजेशन हो तो आप मुसे शेयर कर सकते हैं नीचे लिंक शेयर के लिए कर दिया करें तो हम उस पर रेक्शन ज़रूर देंगे कॉमेंट सेक्श झाल